यदि किसी शंकु की तिर्यक ऊंचाई 25 सेंटीमीटर है और ऊंचाई 24 सेंटीमीटर हो तो उसका आयतन ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग शंकु के बारे में पढ़ेंगे कि शंकु क्या होता है, शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, शंकु का पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है और इसको हम कैसे निकालते हैं, इसमें तिर्यक ऊंचाई क्या होता है, ऊंचाई क्या होता है, आधार की त्रिज्या क्या होता है, ये सब हम इस वीडियो में जान। तो यहाँ पे एल बराबर क्या हो जाएगा, तो एल यहाँ पे कर्ण है, तो एल बराबर हो जाएगा एच के स्क्वायर, यानी कि एच के स्क्वायर और प्लस आर के स्क्वायर, क्योंकि देखिए यहाँ पे कर्ण बराबर होता है कि लंब के स्क्वायर प्लस आधार के स्क्वायर, तो यहाँ पे लंब के जगह पे क्या है, एच है, तो एच के स्क्वायर और आधार के जगह पे क्या है, तो आधार के जगह पे आर है यहाँ पे भी, तो आर के स्क्वायर, ठीक है। अगला इसमें यदि हमको निकालना हो सेकंड कि एच क्या होगा, तो देखिए एच बराबर जो फॉर्मूला बनेगा रूट अंडर, यहाँ पे एच है जो लंब के जगह पे है, तो एच जो लंब के जगह पे यानी कर्ण के स्क्वायर माइनस आधार के स्क्वायर, तो कर्ण के जगह पे क्या है, एल है, तो यानी कि एल के स्क्वायर और माइनस आर के स्क्वायर, ठीक है। एक इसमें और है, यदि हमको आर निकालना हो तो आर बराबर क्या होगा, तो आर बराबर होगा रूट अंडर एल के स्क्वायर और माइनस एच के स्क्वायर, ठीक है। ये तीन फार्मूला आपको याद पता होना चाहिए, जहाँ एल है जो तिर्यक ऊंचाई है, आर है जो आधार की त्रिज्या और एच है जो ऊंचाई है। और इस शंकु में, इस शंकु में ये जो कोण है जो यहाँ पे कितना डिग्री का बन रहा है, नब्बे डिग्री का। देखिए ये शंकु में ये एल है तो ये भी एल ही है, यानी ये वाला भी लेंथ एल ही है, ठीक है। और ये जो बन रहा है ये आधार का परिधि है, ये जो गोल आपको दिख रहा है ये आधार का परिधि है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं कि शंकु का जो वक्र पृष्ठीय होता है, यानी वक्र पृष्ठ क्या होता है। तो आपको इतना याद जरूर होना चाहिए कि समकोण त्रिभुज में जो कर्ण होता है जो यानी समकोण शीर्ष के सामने वाला भुजा होता है, ठीक है, और एक आधार और ये लंब है, ठीक है। तो यानी कर्ण निकालना हो तो कर्ण बराबर होता है लंब के स्क्वायर प्लस आधार के स्क्वायर, जो कि रूट में लंब बराबर होता है रूट अंडर कर्ण के स्क्वायर माइनस आधार के स्क्वायर। अगला आधार बराबर होता है रूट अंडर कर्ण के स्क्वायर माइनस लंब के स्क्वायर। इसी पे ये वाला फार्मूला बना है कि एल बराबर रूट अंडर एच के square minus R square, H के square plus R square, H बराबर रूट अंडर एल के स्क्वायर माइनस आर के स्क्वायर और आर बराबर एल रूट अंडर एल के स्क्वायर माइनस एच के स्क्वायर। ये तीन फार्मूला यही वाला पे बना है, यानी ये समकोण त्रिभुज के बेस मान करके इसको बनाया गया है, ठीक है। तो यानी कि यदि शंकु में आपको आर और एच दिया हो तो एल निकाल सकते हैं, एल और आर दिया हुआ रहे तो एच निकाल लीजिएगा, एच और एल दिया हुआ रहेगा तो आर निकाल लीजिएगा। अब हम लोग चल रहे हैं कि शंकु का जो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है। तो यहाँ से शंकु का जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, तो शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर Pi R L, pi R L. देखिए पाई आर एल ये है जो कहाँ से है, तो देखिए एक बटा दो गुनी, ये त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो गुनी आधार गुनी ऊंचाई। तो इसमें है ना कि ये शंकु है जो गोल टाइप में रहता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये शंकु का आकार का यहाँ पे दिख रहा होगा थोड़ा सा, यहाँ से यदि इसको काट देंगे तो ये शंकु टाइप में हो जाएगा, ठीक। इसका क्षेत्रफल निकालना है, ये वाला वक्र का, ठीक है। तो वक्र का जो क्षेत्रफल होता है, तो आप पढ़ें कि त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई, तो इसमें आधार की परिधि गुने ऊंचाई है, ठीक है। तो आधार की परिधि टू पाई आर होता है और एक बटा दो से दो कट गया, यानी कि पाई आर एल। शंकु का जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है क्या होता है, पाई आर एल। शंकु का पूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर, तो शंकु का पूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर होता है pi R, pi R into L plus R, pi R into L plus R. अब हम लोग यहाँ के देखते हैं कि शंकु का आयतन क्या होता है। तो शंकु का, शंकु का आयतन बराबर, तो शंकु का आयतन बराबर होता है one by three pi R square H. यदि किसी शंकु की तिर्यक ऊंचाई 25 सेंटीमीटर और ऊंचाई 24 सेंटीमीटर हो तो उसका आयतन ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे एक शंकु है जिसका जो ऊंचाई है जो 24 सेंटीमीटर और तिर्यक ऊंचाई कितना है 25 सेंटीमीटर। तो हम लोग लिखेंगे कि एल यहाँ पे है जो एल बराबर है 25 सेंटीमीटर और जो एच है जो 24 सेंटीमीटर है। तो इस शंकु का हम लोग पहले आर निकालेंगे, ठीक है। तो इसलिए आर बराबर जो आर बराबर क्या फॉर्मूला होता है, रूट अंडर एल के स्क्वायर माइनस एच के स्क्वायर, एल के स्क्वायर माइनस एच के स्क्वायर। अब यहाँ पे हम लोग रूट अंडर एल का मान कितना है तो 25 के स्क्वायर और एच का मान कितना है तो 24, यानी 24 का स्क्वायर। अब दोनों का स्क्वायर करेंगे यहाँ पे, तो रूट अंडर 25 के स्क्वायर होता है 625 और 24 के स्क्वायर होता है 576 और 625 में से 576 को हम यहाँ पे घटा रहे हैं तो रूट अंडर, तो यहाँ पे बचेगा 15 में से 6 गया 9 और 11 में से 7 गया 4, यानी कि उनचास, और यह 5 में से 5 गया 0, यानी उनचास के अंदर रूट। आपको पता है कि जो उनचास का जो वर्गमूल होता है जो कितना होता है, तो उनचास का वर्गमूल 7, यानी कि 7 सेंटीमीटर इसका क्या आ गया, त्रिज्या आ गया। ये जो त्रिज्या इसका कितना आया है, तो ये त्रिज्या इसका आया है 7 सेंटीमीटर। यहाँ पे हम लिख देंगे ये जो त्रिज्या है जो 7 सेंटीमीटर है। अब हम क्या निकालते हैं, तो अब हम शंकु का आयतन निकालते हैं।
अब यहाँ पे shanku ka aaytan बराबर, देखिए शंकु का जो आयतन का formula होता है वन बटा three pi r square h, यानी वन बटा थ्री पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो सबका वैल्यू यहाँ पे मान रखेंगे तो वन बटा थ्री जो पाई का मान है कितना होता है, तो बाईस बटा सात, पाई का मान बाईस बटा सात आपको पता है। और जो आर का मान है तो आर हम लोग का निकल के आया सात, तो सात के स्क्वायर यानी सात गुने सात, और एच कितना है तो देखिए एच है यहाँ पे चौबीस सेंटीमीटर, तो यहाँ पे चौबीस रखेंगे, ठीक है। अभी ये सात से ये सात कटेगा और ये तीन से आठ बार में तीन आठ चौबीस। अब यहाँ पे जो बचा उसको हम लोग गुना कर लेते हैं, तो यहाँ पे ऊपर में बचा बाईस गुने एक ये वाला सात और गुने आठ। अब बाईस गुने सात गुने आठ, यदि इससे हम गुना करते हैं तो हमारा आता है बारह सौ बत्तीस, बारह सौ बत्तीस और आयतन निकाले हैं तो यानी कि बारह सौ बत्तीस सेंटीमीटर की, यही हमारा क्या आ जाएगा, इसका आयतन आ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि किसी शंकु की त्रिज्या पैंतीस मीटर और शंकु की तिर्यक ऊंचाई सैंतीस मीटर है तो इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पे आपको शंकु का त्रिज्या दिया हुआ है और तिर्यक ऊंचाई दिया हुआ है, तो आपको निकालना क्या है, तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो जो दिया हुआ है उसको लिखेंगे हम लोग। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि आर बराबर, तो आर बराबर दिया हुआ है पैंतीस मीटर, ठीक है, और इसका जो तिर्यक ऊंचाई है यानी कि एल है, तो एल बराबर आपको यहाँ पे दिया हुआ है सैंतीस मीटर। अब निकालना है क्या, तो shanku ka vakra prasthiy kshetrafal। तो हम लोग लिखेंगे कि शंकु, shanku ka vakra prasthiy kshetrafal बराबर पाई आर एल, क्या होता है पाई आर एल। तो यहाँ पे वैल्यू रखेंगे, पाई का मान बाईस बटा सात, आर के जगह पे पैंतीस और एल के जगह पे सैंतीस। अब यहाँ पे सात से पैंतीस पाँच बार में सात बचे पैंतीस। अब यहाँ पे हम लोग गुना कर लेंगे, बाईस गुने पाँच यानी एक सौ दस और गुने सैंतीस। एक सौ दस को यदि हम सैंतीस से गुना करते हैं तो हमारा आता है चालीस, यानी चार हज़ार सत्तर मीटर स्क्वायर। ये इसका क्या आ गया, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। प्रश्न है कि सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एवं चौबीस सेंटीमीटर ऊंचे लंबवृत्तीय शंकु की सतह का पूर्ण क्षेत्रफल कितना वर्ग सेमी होगा। यानी कि देखिए आपको यहाँ पे दिया हुआ है कि इसका जो त्रिज्या है जो सात सेंटीमीटर है और इसका जो ऊंचाई है जो चौबीस सेंटीमीटर है, तो इसका पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दिया हुआ है कि आर बराबर सात सेंटीमीटर, ठीक है, इसका जो आर है जो कितना सेंटीमीटर दिया हुआ है तो सात सेंटीमीटर। ठीक है, इसमें और एच दिया हुआ है तो एच कितना है, ये वाला यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो लंबाई है एच जो चौबीस सेंटीमीटर है, यानी इसको हम लिख देंगे चौबीस सेंटीमीटर, एच है जो चौबीस सेंटीमीटर। तो हम पहले एल निकालेंगे, उसके बाद हम लोग संपूर्ण सतह का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। हल यहाँ पे करते हैं कि एच, एच बराबर कितना दिया हुआ है, तो एच बराबर दिया हुआ है चौबीस सेंटीमीटर, are कितना दिया हुआ है तो आर बराबर दिया हुआ है आपको सात सेंटीमीटर। हमें निकालना पहले क्या है, तो हम सबसे पहले एल निकालते हैं। तो एल बराबर फार्मूला होता है अंडर रूट एच के स्क्वायर और प्लस are के स्क्वायर। यहाँ से हम लोग वैल्यू रखेंगे, एच का मान है चौबीस, यानी चौबीस के स्क्वायर और प्लस सात के स्क्वायर।
ठीक है, यहाँ से चौबीस के स्क्वायर और प्लस सात के स्क्वायर।
तो आपको पता है कि चौबीस का स्क्वायर होता है पाँच सौ छिहत्तर और सात के स्क्वायर उनचास। तो पाँच सौ छिहत्तर में
उनचास को यदि ऐड करते हैं
तो हम लोग का आ जाता है छः सौ पच्चीस, यानी कि यहाँ पे आ गया रूट अंडर छः सौ पच्चीस। और जो छः सौ पच्चीस है जो किसका वर्गमूल है, तो छः सौ पच्चीस है जो आपको पता है कि पच्चीस का वर्गमूल है, यानी छः सौ पच्चीस का जो वर्गमूल है कितना है पच्चीस, या पच्चीस सेंटीमीटर इसका क्या आ गया तिर्यक ऊंचाई, यानी ये वाला जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो लंबाई है जो है पच्चीस सेंटीमीटर। अब इसका हम लोग निकाल लेते हैं कि संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है। तो यहाँ से लिखेंगे कि इसलिए शंकु का शंकु शंकु का पूर्ण सतह का क्षेत्रफल बराबर, तो शंकु का पूर्ण सतह का क्षेत्रफल होता है pi r into pi r into r plus L, ठीक है, pi r into r plus L. अब यहाँ से हम लोग इसको वैल्यू रख लेंगे, पाई का मान है जो बाईस बटा सात, आर निकल के आया है सात और इंटू सात प्लस एल का मान कितना है, तो एल का मान है पच्चीस। अब इसे ये सात से ये सात कट जाएगा, यहाँ पे ये सात से सात कटेगा, अब बराबर बाईस गुने सात और पच्चीस को जोड़ेंगे तो सात और पच्चीस को जोड़ेंगे तो बत्तीस। अब बाईस को हम बत्तीस से यदि गुना करते हैं तो जो हमारा आता है बाईस गुने बत्तीस बराबर सात सौ चार और ये सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आ गया इसका पूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी पूर्ण सतह का क्षेत्रफल। पूर्ण सतह के क्षेत्रफल में क्या होता है कि ये जो वर्क एरिया है इसका भी और नीचे जो आधार का क्षेत्रफल है उसे भी ऐड कर लेते हैं, तो ये हो जाता है पूर्ण सतह का क्षेत्रफल। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। Thanks for watching.